आप सभी का welcome है इस चैनल में। दोस्तों, exam tips चैनल के माध्यम से आज हम लोग ह्यूमन के बारे में पढ़ेंगे। इन human brain या फिर मानव मस्तिष्क बोल सकते हैं। देखिए, मानव का जो मस्तिष्क होता है इनके मुख्य तीन पार्ट्स होते हैं, है ना। अगर टाइप्स बोलें तो तीन ही टाइप्स होते हैं भाग। इनके भाग को हम लोग क्या कहते हैं, फोर ब्रेन कहते हैं। जो आगे वाला पार्ट्स होता है और बीच वाला जो पार्ट्स होता है midbrain कहेंगे, और जो पश्च भाग होता है पीछे वाला, इनको हम लोग बोलते हैं हिंड ब्रेन बोलते हैं। आप चित्र में देख रहे हैं कि यहाँ पर ये फोर ब्रेन है, यानी ये जो है आगे वाला हिस्सा है, है ना। अब देखिए यहाँ पर ये वाला midbrain है। midbrain मतलब मध्य वाला हिस्सा। ये हिस्सा जो है आपका आगे वाला है और ये मध्य वाला हिस्सा है, और इनके इनके जस्ट पीछे में यहाँ पर देखिए एक हिस्सा है जिनका नाम है हिंड ब्रेन। यानी हिंड ब्रेन जो होता है तो ये बिल्कुल पीछे होता है आपके जो ये सिर है, है ना, आपके जो थ्रोट है, गला जिसको कहते हैं, गले के पीछे वाला जो भाग है, इस भाग को हम लोग कहते हैं हिंड ब्रेन। पहले आपको समझ में आ गया होगा फिर, लेकिन ये जो ब्रेन होता है तो ये किस प्रकार बना हुआ होता है या किसके अंदर बंद होता है, इसके बारे में जानेंगे। तो इस, अभी तक जो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं, कृपया लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए और चैनल पे बने रहें अंतिम तक। तो देखिए, हमारा जो ब्रेन है, अभी जो बताए थे human brain के बारे में, तीन पार्ट्स में जो डिवाइडेड है, वो तीन पार्ट्स जो है इस तरह से सुरक्षित रहते हैं, जिसको हम लोग क्रेमिय, क्रेनियम कहते हैं। क्रेनियम या आप इसको बोल सकते हैं ब्रेन बॉक्स, है ना, ब्रेन बॉक्स बोल सकते हैं। ब्रेन बॉक्स क्यों बोलते हैं? देखिए, ये जो हमारा ब्रेन है तो ब्रेन के ऊपर पे है ना एक रचना होता है, यानी ब्रेन ये वाला जो भाग है अंदर इंटरनल पार्ट्स जो है, ये पार्ट्स जो है ढका होता है, है ना, अंदर की ओर, जिसको हम लोग कहते हैं ब्रेन बॉक्स। यानी बाहरी स्कल जो है, ये वाला स्कल जो है, स्कल को ही हम लोग बोल सकते हैं ब्रेन बॉक्स। ब्रेन जो होता है हमारा, ये स्कल के अंदर बंद होता है, या आप बोल सकते हैं स्कल के अंदर होता है। स्कल के अंदर होगा, लेकिन ये कैसे होता है आपको मालूम है कि ये कनेक्टिव टिश्यू के द्वारा है ना जुड़ा होता है, कनेक्टिव टिश्यू के द्वारा जुड़ा होता है। अब ये देखिए, या घिरा होता है, ये बोल सकते हैं। कनेक्टिव टिश्यू जो है ना, ये कनेक्टिव टिश्यू इसके द्वारा घिरा होता है। कौन घिरा होता है? ये जो हमारा क्रेनियम होता है, क्रेनियम जिसको हम लोग कहते हैं ब्रेन बॉक्स। अब देखो दूसरा ये है कि मैनिंगिस बोलते हैं इसको। मैनिंगिस देखिए, यह जो है ना क्रेनियम के ऊपर वाला भाग होता है। अब आप यहाँ पर देख रहे हैं क्रेनियम, ये जो ऊपर वाला भाग है इसको क्रेनियम, मान लो कि ये खोपड़ी जो है, खोपड़ी को अगर हम लोग क्रेनियम ही बोलते हैं, क्रेनियम ही बोलते हैं। क्रेनियम के ऊपर वाला, जस्ट ऊपर वाला जो भाग है, इसी भाग को हम लोग मैनिंजिज कहते हैं, ये वाला भाग कहते हैं। अब देखो ये वाला ऊपर देख रहे हैं कि मान लो कि इस भाग को हम लोग बोलेंगे क्रेनियम, क्रेनियम के जस्ट ये वाला जो भाग है, ऊपर वाला जो भाग है, इसी भाग को हम लोग कहेंगे मैनिंजिज कहेंगे। और ये कनेक्टिव टिश्यू के द्वारा जुड़ा होता है, यानी ये वाला जो भाग होता है कनेक्टिव टिश्यू के द्वारा इससे जुड़ा हुआ होता है। अब देखिए तीसरा पार्ट जो है, इस पार्ट्स को हम लोग कहते हैं सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहते हैं। सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो है होता है ये क्रेनियम और मेनिंजिज के बीच में होता है। यानी आप ये देख रहे हैं कि ये क्रेनियम है और मेनिंजिज है, है ना, इसके बीच में जो पार्ट होगा इसको हम लोग कहेंगे सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहेंगे। इसको शॉर्ट में सी सी पी एफ भी बोल सकते हैं, सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड, है ना। यहां तक आप समझ चुके हैं। अब देखो ये सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो होता है आखिर मस्तिष्क में क्यों होता है। आप इस संरचना को देखिए, इनके अंदर में द्रव्य पदार्थ होता है, इसी द्रव्य पदार्थ को हम लोग हम लोग सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड कहते हैं। यह पदार्थ जो है इसमें मानव के मस्तिष्क को है ना दबाव से बचाता है और नमी रखने, नमी बनाकर रखने का कार्य करता है। यानी आप जानते हैं कि ब्रेन जो होता है अंदर से ये नमी होता है, तो नमी बनाने का काम कौन करता है और अंदर से दबाव, मान लीजिए किसी प्रकार का प्रेशर बनता है, इसमें दबाव बनता है, दबाव से सुरक्षित रखता है यही सेरिब्रो स्पाइनल फ्लूइड जो है। ये ये वाला जो स्ट्रक्चर जो इसमें ये सबको दबाव से बचाता है और नम बनाए रखता है। अब ये देख लो कि हमारा ये जो ब्रेन है, तो ब्रेन का है ना औसत वजन होता है। तो औसत वजन हम लोग अगर एम एल में बोले, एम एल में बोलेंगे तो एम एल में बोल सकते हैं 1650 एम एल होता है। 1650 एम एल बराबर लगभग ये कितना होता है, 1.5 केजी के इक्वल होता है, इक्वल होता है, है ना, बरोबर होता है। तो इनके बारे में जान चुके हैं। अब देखो हमारा ये जो ब्रेन है, आपको सर्वप्रथम दिखा चुके हैं स्क्रीन पर कि ब्रेन का तीन मुख्य पार्ट्स होता है। यहाँ पर भी लिखा हुआ है फोर ब्रेन, मिड ब्रेन, उसके बाद हिंड ब्रेन है, यानी अग्र मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क, पश्च मस्तिष्क। इन तीनों के बारे में चलिए अब हम लोग विस्तार पूर्वक अध्ययन करेंगे। जो भी हमारे चैनल पर जुड़े हैं कृपया अंतिम तक इस वीडियो को देखें। अब आप स्क्रीन पर दिख रहे हैं यहाँ पर ब्रेन की जो पार्ट्स हैं, है ना, इसको पहले भी हमने आपको दिखा चुका था।
कि फोर ब्रेन, midbrain और हिंड ब्रेन। अब देखो फोर ब्रेन का पार्ट्स हम लोग जानेंगे कि अग्र मस्तिष्क क्या है, इनके बारे में। चलिए जानते हैं अग्र मस्तिष्क क्या है इनके बारे में और ये कितने भाग में बटे हुए इनके बारे में जान लेते हैं। देखो ये जो फोर ब्रेन है हमारा, फोर ब्रेन इनके दो भाग होते हैं, है ना, मुख्य टू पार्ट्स होते हैं फोर ब्रेन के। पहला पार्ट्स जो है इसको सेरिब्रम कहते हैं, दूसरा पार्ट है डायनसेफेलॉन कहते हैं। देखो सेरिब्रम के बारे में सबसे पहले अध्ययन कर लेते हैं। सेरिब्रम क्या है, आप सभी जानते हैं कि सेरिब्रम को बुद्धि का केंद्र कहते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ आप नोट कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले ले सकते हैं। इसे बुद्धि का केंद्र कहते हैं। यानी हमारे अंदर जो सेरिब्रम होता है, ये जो ब्रेन दिख रहे हैं आप स्क्रीन पर, ब्रेन के अंदर में जो सेरिब्रम है, इसी सेरिब्रम इसी सेरिब्रम में थिंकिंग करने का पावर होता है, या बुद्धि का केंद्र बोलते हैं हम लोग, सेंटर बोलते हैं, है ना। तो आप ये देख लीजिए कि सेरिब्रम के का डिफिनेशन क्या है। यह ब्रेन के शीर्ष और पीछे वाले भागों को ढके रखते हैं। ब्रेन के सबसे बड़ा भाग है, इनका टू बट्टे थ्री भाग राइट और लेफ्ट में बटा होता है, है ना। यहाँ पर टाइपिंग मिस टाइपिंग हो गया, बटा होता है। अभी देखिए कहने का सेंस ये है कि हमारा जो ये सेरिब्रम है, सेरिब्रम का जो आगे वाला भाग होता है और ये पीछे वाला जो भाग होता, होता है, है ना, ये बिल्कुल ढका होता है। देखिए किससे ढका होता है, यह ब्रेन के शीर्ष और पीछे वाले भाग को ढके रखते हैं। यह ब्रेन के सबसे बड़ा भाग है, इनका टू बट्टे थ्री भाग राइट और लेफ्ट बटा होता है। यानी ये जो सेरिब्रम है ये हमारे मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग है, जो आगे वाले भाग को, यानी आगे वाला भाग कौन हुआ, ये वाला आगे वाला भाग, और ये पीछे वाला भाग हुआ, आगे पीछे वाले भाग को यह ढका हुआ रखता है। ये कहा जाता है इनके बारे में कि ये जो हमारा सेरिब्रम है ये टू बाय थ्री भाग फैला हुआ होता है राइट और लेफ्ट की ओर, या बटा हुआ होता है, आप ये भी कह सकते हैं। अब देखिए नोट में यहाँ पर दिया हुआ है कि इसे बुद्धि का केंद्र कहते हैं। हमारा जो सेरी, सेरिब्रम है, सेरिब्रम को बुद्धि का केंद्र कहते हैं। अब देखो टाइप से देख लेते हैं, टाइप्स ऑफ सेरिब्रम, यानी ये जो सेरिब्रम है इनके भी प्रकार होते हैं। देखिए कितने प्रकार हैं, मुख्य दो प्रकार हैं, इनके दो मुख्य भाग होते हैं। तो देखिए पहला भाग जो है इसको गाइरस कहते हैं, दूसरा भाग सल्कस कहते हैं। ये कहा जाता है कि ये जो हमारा गाइरस और सल्कस है, है ना, यानी गाइरस और सल्कस अगर ये कम विकसित होता है तो व्यक्ति मंदबुद्धि होता है। मतलब आपके ब्रेन में गाइरस और सल्कस जो होगा, अगर ये कम विकसित होगा, कम विकसित होने पर है ना आप मंद बुद्धि होंगे, या जिस व्यक्ति में कम विकसित होगा वह व्यक्ति मंद बुद्धि होगा। देखिए सेरिब्रम से कई प्रश्न पूछे जाते हैं टेंथ एंड ट्वेल्थ बोर्ड में, इसलिए आप इनकी जानकारी प्राप्त कर लें तो आपके लिए बेटर है। तो देखिए फंक्शन ऑफ सेरिब्रम के बारे में हम लोग आज स्टडी करेंगे। यह सोचने समझने की शक्ति को बढ़ाता है। नंबर दो कह रहा कि स्मरण शक्ति को बढ़ाता है, जैसे प्रेम, भय, कष्ट और दुख। यानी ये जो सेरिब्रम है ना, ये सोचने की शक्ति को बढ़ाता है। अब सोचने की शक्ति क्या है? प्रेम है, भय है, कष्ट है और दुख है, ईटीसी। ये क्या सोचने की शक्ति है। इनके अलावा भी बहुत सारे आ, सोचने की ये शक्तियां होती है, उनको बढ़ाता है। तो इसलिए हम लोग क्या कहते हैं कि सेरिब्रम को बुद्धि का केंद्र कहते हैं। हम लोग यहाँ फंक्शन में देख चुके हैं। अगर आपको पूछ ले कि सेरिब्रम का कार्य क्या है, सोचने समझने की शक्ति को ये बढ़ाने का काम करता है। और ये जो सेरिब्रम है हमारे मस्तिष्क में आगे और पीछे यानी लेफ्ट और राइट की और टू बटे थ्री भाग लगभग ये फैला होता है। चलिए यहाँ तक जान चुके हैं। अब आगे हम लोग जानते हैं कि अगला जो पार्ट है हमारा वो होने वाला है डायनसेफेलॉन, यानी सेरिब्रम का दूसरा भाग जो है डायनसेफेलॉन है। चलिए स्क्रीन पर आपके सामने डायनसेफेलॉन दिख रहा है। ये देखो डायनसेफेलॉन यहाँ पर जो आप नंबर टू में दिख रहे हैं, डायनसेफेलॉन यहाँ पर कह रहा है कि यह सेरिब्रम द्वारा ढका होता है। यह काम या अधिक कम या अधिक ताप होने पर दर्द और रोने जैसी प्रक्रियाओं को नियंत्रित करता है, है ना। यहाँ पर सॉरी यहाँ पर कम लिखा हुआ, मतलब यही है कि सेरिब्रम है ना, यानी डायनसेफेलॉन जो है सेरिब्रम द्वारा ढका होता है, ढका होता है। या कम या अधिक ताप होने पर दर्द और रोने जैसी प्रक्रियाओं का नियंत्रण होता है। मान लीजिए कि कभी-कभी आप ताप फील करते हैं, है ना, काफी गर्म फील कर सकते हैं या हॉट फील कर, करते हैं, तो इस प्रक्रियाओं का जो नियंत्रण होता है डायनसेफेलॉन करता है। या आप ये बोल सकते हैं कि आपका हाथ या पाँव कोई पार्ट्स जल जाता है, जलने पर जो आप महसूस करते हैं या जलने पर जो नियंत्रित करता है उसको नियंत्रित करने का काम कौन करता है? डायनसेफेलॉन करता है। डायनसेफेलॉन फोर ब्रेन का एक पार्ट्स है जिसको हम लोग अग्र मस्तिष्क कहते हैं, आगे का भाग। इनके बाद हम लोग जानने वाले हैं, हमारा मुख्य टॉपिक है इनके बाद सेरिब्रम के पार्ट्स के बारे में तो जान ही चुके हैं। इनका अगला पार्ट है मिड ब्रेन। देखो मिड ब्रेन को हम लोग कहते हैं मध्य मस्तिष्क। मध्य मस्तिष्क बोले तो बीच का, है ना, भाग। तो यह मस्तिष्क स्टेम का ऊपरी भाग है। इसमें अनेक तंत्रिका कोशिका कई ग्रुप में उपस्थित होते हैं। यानी आप स्क्रीन पर जो दिख रहे हैं मिड ब्रेन, मिड ब्रेन ये वाला पार्ट्स है, यहाँ पर आपको दिख रहा है। जो मिड ब्रेन है यहाँ पर बहुत सारे हैं ना तंत्रिका कोशिका, जिसको नर्व सेल हम लोग बोलते हैं, नर्व सेल फैला हुआ होता है, रिच होता है, है ना, ग्रुप में होता है या बोल सकते हैं ग्रुप या समूह में होता है। अब देखो मिडिल ब्रेन कोई बड़ा टॉपिक नहीं है, इनका छोटा सा ही कार्य है। अब फंक्शन देखिए, इसमें संतुलन और आंख की पेशियों को नियंत्रित करने का क्षमता होता है। यानी ये जो हमारा मिडिल, मिड ब्रेन है, मध्य मस्तिष्क, मध्य मस्तिष्क जो है आंख की पे, आंख की पेशियों को संतुलन बनाने का क्षमता रखता है। यानी हम लोग जो आंख पलक झपकते हैं, है ना, इसको नियंत्रित जो करता है, नियंत्रित करने का कार्य मिड ब्रेन करता है। इनका कोई बड़ा कार्य नहीं है, है ना। वैसे कार्य तो सभी का बड़ा है, लेकिन ये कोई बड़ा इनका टॉपिक नहीं है। इनका बस इतना ही आपको मिलेगा, या आपको अगर क्वेश्चन पूछा जाए, पूछा जाएगा इससे तो ये कहेगा मिड ब्रेन कहाँ होता है, कहाँ पर स्थित होता है, बीच में होता है आपके मस्तिष्क के। और ये कहेगा कि ब्रेन स्टेम के ऊपरी, मतलब कि किस भाग में होता है, है ना, या मस्तिष्क स्टेम का ऊपरी भाग होता है, यानी मस्तिष्क स्टेम का ऊपरी भाग होता है मिड ब्रेन, है ना। यह तंत्रिका कोशिकाओं के समूह इसमें उपस्थित होते हैं और इनके कार्य यही है कि इनमें संतुलन और आंख, संतुलन और आंख पे, आंख की पेशियों को नियंत्रित करने का क्षमता होता है, है ना। इनके बाद हमारा अगला टॉपिक देखते हैं क्या है। अभी तीसरा पार्ट आप देख सकते हैं स्क्रीन पर, जिसको कहते हैं हिंड, हिंड ब्रेन, है ना। हिंड ब्रेन दो पार्ट में डिवाइडेड है, सेरिबेलम, ब्रेन स्टेम। देखो सेरिबेलम और ब्रेन स्टेम का क्या काम है, चलो इनको जानते हैं। चलिए अब हम लोग जानते हैं तीसरा पार्ट, यानी ब्रेन का जो तीसरा पार्ट है जिसको कहते हैं हिंड ब्रेन। हिंड ब्रेन जो होता है दो पार्ट से निर्मित होता है, सेरिबेलम और ब्रेन स्टेम, यानी ये दोनों मिलकर बना होता है जिसको कहते हैं हम लोग ब्रेन, हिंड ब्रेन, है ना।
मिलकर बना होता है। ये ब्रेन स्टेम इससे मिलकर बना होता है, ये दोनों पार्ट जो है इससे मिलकर के बना होता है। अब देखो पहला पार्ट है जिसको कहते हैं सेरिबेलम। सेरिबेलम जो है यह मनुष्य में होने वाली सभी पोस्चरियन स्थितियों को नियंत्रित करता है। यानी मानव में जैसे कि हम लोग जॉगिंग करते हैं, स्पीकिंग करते हैं, है ना, यानी कोई भी कार्य करते हैं, सभी कार्यों को नियंत्रित करता है या बोल या होने वाली क्रियाओं को नियंत्रित होता है, जैसे कि हाथ, पैर, जीभ और जबरे जबरे इत्यादि। हाथ से क्या करते हैं हम लोग, किसी भी चीज़ों को टच करते हैं, टच करते हैं और पैर से आ, मतलब कि पैर से भी टच कर, कर सकते हैं या पैर से हम लोग क्या करते हैं, मूव करते हैं, है ना, मूव करते हैं। और जीभ से हम लोग स्वाद का पता लगाते हैं और जबरे इत्यादि जो है ये सभी को नियंत्रित करता है, जिसको हम लोग कहते हैं सेरिबेलम। अब देखो सेरिबेलम का ये एग्जाम्पल हो गया, हाथ, पैर, जीभ और जबरे इत्यादि। अब देखो इनका जो तीसरा पार्ट है, है ना, सॉरी इनका दूसरा पार्ट है जिसको कहते हैं हम लोग ब्रेन स्टेम। चलिए ब्रेन स्टेम के बारे में यहाँ पर देख लेते हैं। ब्रेन स्टेम है हमारा, इनके दो भाग होते हैं जिसको कहते हैं पॉन्स वेरोलाई और दूसरा पार्ट है जिसको कहते हैं मेड्यूला ऑब्लेंगे ऑब्लेंगेटा कहते हैं, है ना। अब देखो ये जो पहला पार्ट है इनके बारे में जान लेते हैं। अब पॉन्स वेरोलाई, पॉन्स वेरोलाई यह तंत्रिका तंत्र से निर्मित <clears throat> होता है, मेड्यूला के अग्रभाग में पाया जाता है। यानी ये जो पॉन्स जो ला, पॉन्स लाई जो है ये तंत्रिका तंत्र से निर्मित होता है, नर्व से बना होता है। इससे बना होता है, नर्व से ये बना होता है, नर्व से, नर्व सेल भी बोल सकते हैं, नर्व से बना होता है। और ये मेड्यूला के अग्रभाग होता है, यानी मेड्यूला जो होता है ये ब्रेन में, इसके अग्रभाग में पॉन्स पेरोल पॉन्स वेरोलाई होता है। देखिए इनका कार्य क्या, पॉन्स वेरोलाई का, फंक्शन ऑफ पॉन्स वेरोलाई, इनके कार्य है यह रिस्पायरेशन के कार्यों को नियंत्रित करता है। हम लोग जो श्वसन लेते हैं इनके कार्यों को नियंत्रित करता है। देखो श्वसन हम लोग जो लेते हैं, देखिए हमारा जो एक ये जो रिस्पायरेशन है, रिस्पायरेशन दो तरह के होते हैं, जिनको कहते हैं इंस्पायरेशन, इंस्पायरेशन और दूसरा होता है एक्सपायरेशन। एक्सपायरेशन इन इंस्पायरेशन और एक्सपायरेशन को जो नियंत्रित करता है उसको कहते हैं पॉन्स वेरोलाई, है ना। पॉन्स वेरोलाई का काम है इंस्पायरेशन एक्सपायरेशन को नियंत्रित करना। चलिए अब इनके बाद हम लोग इनके अगले पार्ट्स को जान लेते हैं, जिनका नाम है मेड्यूला ऑब्लेंगेटा, है ना। मेड्यूला ऑब्लेंगेटा आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि ये मेड्यूला ऑब्लिंगेटा है, यह बेलनाकार रचना में होता है जो पीछे की ओर स्पाइनल कॉर्ड के रूप में पाया जाता है और स्पाइनल कॉर्ड से पीछे भागों तक ढका होता है, यानी पीछे भाग तक फैला होता है। ब्रेन के इसी भाग द्वारा प्रतिवर्ती क्रिया का नियंत्रण हो, नियंत्रण होता है। तो कहने का मतलब ये है कि ये जो हमारा मेड्यूला ऑब्लिंगेटा है, है ना, मेड्यूला ऑब्लिंगेटा ये बेलनाकार रचनाओं में होता है और यहाँ से जो स्पाइनल कॉर्ड जुड़ा होता है, स्पाइनल कॉर्ड के रूप में ये कहा जाता है, स्पाइनल कॉर्ड के रूप में यही पाया जाता है, जिसको मेड्यूला ऑब्लिंगेटा बोलते हैं, है ना, मेड्यूला ऑब्लिंगेटा जिसको बोलते हैं, स्पाइनल कॉर्ड के रूप में पाया जाता है, जो इस जो पीछे भागों तक फैला होता है, यानी स्पाइनल कॉर्ड के से पीछे भागों तक फैला होती है। जो स्पाइनल कॉर्ड है इसके पश्च वाला जो भाग है इस भाग में फैला हुआ होता है और ब्रेन के इसी भाग द्वारा प्रतिवर्ती चाप का नियंत्रण होता है। आपको बता चुके हैं प्रतिवर्ती चाप के बारे में, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे देंगे, आप वहां से देख सकते हैं, प्रतिवर्ती चाप के बारे में पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अब देखो इनका जो मेड्यूल मेड्यूला ऑब्लिंगेटा का जो एग्जाम्पल है, तो खांसना, छींकना, उल्टी करना और पाचक रसों के स्राव का नियंत्रण करना, है ना। जैसे हम लोग खांसते हैं, छींकते हैं, उल्टी करते हैं, या पाचक रस रसों का स्राव होता है, डाइजेशन के लिए जो रस का स्राव होता है, ये सभी का नियंत्रण जो करता है इसको कहते हैं मेड्यूला ऑब्लिंगेटा। यहाँ तक आप पढ़ लीजिए और सभी क्वेश्चन ब्रेन से रिलेटेड आपका सॉल्व हो जाएगा। अभी तक जो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किए हैं, लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। और इस वीडियो के जितने भी छोटे-छोटे पार्ट्स हैं ये भी आपको उपलब्ध हो जाएंगे, इस चैनल के माध्यम से आप तक पहुंच जाएगा। Thank you.